हिंदू धर्म में झाड़ू को माँ लक्ष्मी का एक रूप माना जाता है। यह एक पौराणिक मान्यता है और झाड़ू को आपूर्ति, समृद्धि और धन की प्रतीकता के रूप में देखा जाता है। मान्यता के अनुसार झाड़ू के विशेष नियमों का पालन करने से आपके घर में सुख समृद्धि की प्रवृत्ति बनी रहती है। इस दिशा में रखें झाड़ू। वास्तुशास्त्र में कहा जाता है कि झाड़ू को सही दिशा में रखने से धन की प्रवृत्ति होती है। विशेष रूप से झाड़ू को उत्तर पूर्व दिशा यानी ईशान कोण में रखने की सिफारिश की जाती है। इसका मान्यता से आपको धन की प्राप्ति और समृद्धि का अनुभव हो सकता है। किसी के जाने के बाद तुरंत न लगाए झाड़ू। मान्यता के अनुसार यदि कोई व्यक्ति आपके घर से तुरंत जाता है और तब आप झाड़ू लगाते हैं तो उस व्यक्ति को काम में सफलता नहीं मिल सकती है और वहां आर्थिक समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। इस जगह पर न रखें झाड़ू। झाड़ू को हमेशा एक ऐसी जगह पर रखा जाए जहां किसी की नजर न पड़े। इसका मुख्य कारण है कि वास्तुदोष के अनुसार झाड़ू को खुले स्थान पर रखने से नकारात्मक ऊर्जा आसानी से घर में प्रवेश कर सकती है और वास्तुदोष पैदा हो सकता है। झाड़ू को खुले स्थान पर रखने से नकारात्मक ऊर्जा आसानी से घर में प्रवेश कर सकती है और वास्तुदोष पैदा हो सकता है। इसलिए झाड़ू को हमेशा एक ऐसी जगह पर रखा जाना चाहिए जहां उसकी नजर न पड़े। यह मान्यता कहती है कि अगर झाड़ू खुले स्थान पर रखी जाए तो उसमें भरी गई नकारात्मक ऊर्जा घर में प्रवेश कर सकती है और वास्तु दोष को प्रभावित कर सकती है। वास्तु दोष के अनुसार झाड़ू को बेडरूम या बेड के नीचे किचन में रखना अशुभ माना जाता है। इसे करने से परिवार के सदस्यों के बीच लड़ाई झगड़े होने की संभावना बढ़ जाती है। वास्तुदोष के अनुसार बेडरूम और किचन घर के दो ऐसे स्थान होते हैं जहां परिवार के सदस्यों के बीच आराम और सुख की स्थिति होनी चाहिए।